Hello friends, welcome to my channel. यूँ तो लौकी की सब्ज़ी और रोटी खाना कोई भी पसंद नहीं करता, लेकिन उसी लौकी और गेहूं के आटे से आज हम टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं। यहाँ मैंने एक बड़ी सी एक किलो की लौकी ली है और हल्का दरदरा पिसा दो कटोरी गेहूं का आटा और आधा कटोरी बेसन और आधा कटोरी चावल का आटा मिक्स करके यहाँ एक कटोरी मैंने ये आटा लिया हुआ है। इसके साथ मैंने अदरक और लहसुन को भी लिया हुआ है, इसका हमें पेस्ट कर लेना है। इसके साथ मैंने हरी मिर्च को बारीक कट कर लिया है, डेढ़ चम्मच नमक और दो चुटकी हींग, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर और पाव चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने अजवाइन ली हुई है। यहाँ पर तीन चुटकी के बराबर मैंने सोडा ली है और चार चम्मच मैंने शक्कर ली है और मोयन के लिए तेल और दो नींबू का रस मैंने निचोड़ लिया है। इसके बाद आटे में हमें नींबू का रस डाल देना है, मोयन के लिए जो तेल था वो भी डाल देना है। अब अदरक लहसुन को छोड़कर बाकी के सारे मसाले हमें इसमें डाल देने हैं और ये अदरक लहसुन का पेस्ट करके हमने इसमें डाल दिया। इतना हो जाने के बाद ही हमें लौकी को छीलना है, वरना लौकी का कलर बदलने लगता है। कद्दूकस करने में आसानी हो इसलिए मैंने इसके दो टुकड़े कर लिए हैं, लेकिन हमें सारी लौकी को कद्दूकस करके इसमें डाल देना है। अब कद्दूकस की हुई लौकी को भी हमें इसमें डाल देना है। लौकी में काफ़ी जूस होता है, रस होता है, इसलिए पहले से हमें पानी नहीं डालना, पहले इसे मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। और हमने नींबू का रस और तेल भी डाला हुआ था, इसलिए हमें पहले से ही पानी नहीं डालना। काफ़ी मिक्स करने के बाद ये थोड़ा कड़ा लग रहा है, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। यहाँ पर मैं बिल्कुल थोड़ा सा पानी ले रही हूँ, बस इतना सा ही हमें पानी डालना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और फिर हाथ में तेल लगाकर इसके लंबे लंबे रोल बनाने हैं। और एक बड़ी सी थाली में मैंने तेल लगाकर रखा है, उसमें ये रोल हमें रखते जाने हैं। जब सारे रोल बन जाएं तब एक बड़ा सा पतीला गैस पर चढ़ाना है, उसमें पानी भरना है और पानी से थोड़ा ऊंचा एक स्टैंड हमें रख देना है या फिर कोई पतीला या कुकर का डिब्बा, जो भी आपको ठीक लगे बीच में रखना है, ताकि थाली थोड़ी ऊपर रहे। और जब पानी में से भाप निकलनी शुरू हो जाए तब हमें ये थाली अंदर रखनी है और इसे ढक देना है पूरे 20 मिनट के लिए। 20 मिनट में ये अच्छी तरह से पक जाता है। 5-10 मिनट ठंडा होने के बाद हमें इसे कट कर लेना है। मुठिया में तीखा, खट्टा और मीठा, ये तीनों चीज़ें यदि अच्छी हों तो मुठिया बहुत ही टेस्टी लगता है। दूसरा मोयन और सोडा भी अच्छी तरह से डालनी चाहिए ताकि ये सॉफ्ट बने। और तीसरा ये कि लौकी को कद्दूकस करने के बाद जितनी होती है लौकी, उतना ही हमें आटा लेना है। आटा ज़्यादा नहीं होना चाहिए, इससे भी स्वाद बिगड़ जाता है। ये मुठिया दो प्रकार से गुजराती लोग खाते हैं। पहला तो बघार कर, यानी थोड़ा सा हमने तेल डाला, इसमें राई डाल दी। राई जब चटक गई तब इसमें अच्छे ढेर सारे हमने तिल डाल दिए। अब कढ़ी पत्ते को मैंने बारीक कट करके डाल दिया और तुरंत इसमें मुठिया डाल देना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दो तीन मिनट चलाना है और बस हो गया। यदि बच्चे खा रहे हैं तो बिल्कुल ऐसे ही दिया जा सकता है, लेकिन यदि बड़े खा रहे हैं जो थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हैं तो इसे बीच में से इस तरह से हटा देना चाहिए। बीच में थोड़ा सा तेल डालना चाहिए और तेल में कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच डाल देनी चाहिए और बस दो तीन सेकंड के बाद ही इसे मिक्स कर लेना चाहिए। अच्छी तरह से मिक्स करना चाहिए ताकि सभी मुठिया पर लाल रंग अच्छी तरह से चढ़ जाए। जिस तरह चकली बिना तिल के अच्छी नहीं दिखती, उसी तरह मुठिया में भी तिल होते ही हैं। इसे देखने में तो अच्छे लगते ही हैं, साथ ही इसका स्वाद भी बहुत बढ़ जाता है। और ये तैयार है पौष्टिक खट्टा मीठा तीखा मुठिया, लेकिन इसे इसी तरह से नहीं, एक और तरह से खाया जाता है और वो है तलकर, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। और यदि तलना चाहते हैं तो इसे बघारना नहीं है, बस उबलने के बाद ठंडा हो जाए, कट कर लिया और इसे तल लेना है। मुठिया डालने के बाद काफ़ी झाग आने लगता है और जैसे ही ये झाग थोड़ा शांत हो जाए तब इसे हमें चलाना शुरू करना है। कुछ देर चलाना है और बस हल्का सुनहरा रंग आ जाए तो निकाल लेना है। हल्का सुनहरा रंग आ जाए और कुरकुराहट आ जाए इतना ही हमें इसे तलना है। अधिक डार्क करने से इसमें कड़वाहट आ जाती है और इस तरह से भी मुठिया खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप भी इस पौष्टिक नाश्ते को अपने घर में बनाइए। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी तरह की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।